आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि MIS जॉब जो होता है, जैसे कि आप कई सारे अलग अलग MIS जॉब के लिए आप इंटरव्यू देते हैं और आपको उनमें कई सारे अलग अलग क्वेश्चंस पूछते हैं और अगर आप उस इंटरव्यू के क्वेश्चंस को क्रैक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए। इसमें हमने कई सारे क्वेश्चंस पिक किए हैं और इन सभी क्वेश्चंस को देखकर आप MIS interview को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में भी हमने असाइनमेंट वन के कई सारे क्वेश्चंस के बारे में हमने बात करी थी और हमने इस वीडियो में assignment second, assignment third and assignment four कई सारे अलग अलग क्वेश्चंस के बारे में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, provide a pivot with region wise department wise salary cost. Generally हमने यहाँ पे इस रिकॉर्ड को आप देखिए, यहाँ पे हमने एक टेबल बनाया हुआ है। इस टेबल के अंदर कई सारे इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि एम्प्लॉय कोड है और first name, last name, department, ये सभी डिटेल दी गई है। हमें यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक पाइवोट टेबल बनाओ जो कि रीजन वाइज हो, उसके डिपार्टमेंट का सैलरी यहाँ पे मालूम होना चाहिए। जैसे कि अगर हम इस पूरे रिकॉर्ड को देखें तो इसमें कई सारे अलग अलग डिपार्टमेंट बनी हुई हैं, इनमें कई सारे अलग अलग रीजन है। तो हमें यहाँ पे रीजन वाइज डिपार्टमेंट को कैटेगराइज करना है और उसका सैलरी हमें टोटल करके दिखाना है एक पाइवोट के थ्रू। तो उसके लिए हम लोग पाइवोट बनाते हैं। कैसे, देखो यहाँ पे हम लोग इस पूरे टेबल का सिलेक्शन लेने वाले हैं, तो पहले इस टेबल का सिलेक्शन लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे इस टेबल के फर्स्ट सेल को क्लिक करता हूँ, उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो का यूज़ करता हूँ, फिर कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो का यूज़ करता हूँ। फाइनली आप देख सकते हो कि हमारा पूरा टेबल यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। एंड उसके बाद आपको इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पाइवोट पे क्लिक करना है। पाइवोट पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं हमारे सामने एक पॉपअप विंडो आया है। इस पॉपअप विंडो में आपसे पूछा जाता है कि टेबल रेंज आप जो, जो सेलेक्ट किया वो वही है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। जी हाँ, तो मैं यहाँ पे कहता हूँ बिल्कुल सही है। एंड उसके बाद आप देखिए यहाँ पे आपको न्यू वर्कशीट और यहाँ पे एग्जिस्टिंग वर्कशीट का दो ऑप्शंस आपको दिखता है। मैं यहाँ पे न्यू वर्कशीट पे क्लिक करूँगा because of कि मुझे एक नया शीट पे टेबल बनानी है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करके ओके बटन पे क्लिक करूँगा। तो फाइनली आप देख सकते हैं कि हमारे सामने यहाँ पाइवोट का जो बनाने का फील्ड है ये यहाँ पे आ चुका है राइट में, एंड लेफ्ट में आपका डिज़ाइन यहाँ पे मिल रहा है। हमें यहाँ पे डिपार्टमेंट और रीजन और उसके सैलरी को लेकर काम करना है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले डिपार्टमेंट के नीचे जो रीजन है इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके, उसको हम सिलेक्ट करके रो के अंदर असाइन कर देते हैं। एंड उसके बाद उसका डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट को भी रो के नीचे रख देंगे। अब आप देख सकते हो कि आपके सामने यहाँ पे अलग-अलग रीजन के अंदर जो डिपार्टमेंट है वो यहाँ पे शो कर रहे हैं। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे उसकी जो सैलरी है वो आपको दिखानी है, तो सैलरी को सिलेक्ट करके वैल्यू में आप वैल्यू वाले जो फील्ड है इसमें आप रख देते हैं। तो आपको यहाँ पे हर एक डिपार्टमेंट का टोटल सैलरी और उसका जो रीजन है उसके कैटेगरी में बना हुआ आ रहा है। आप चाहें तो इसको कॉलम वाइज भी दिखा सकते हो, जैसे यहाँ पे आप देखो कि रीजन को मैंने कॉलम में रख दिया है, तो आप फाइनली आप देख पाओगे कि आपका जो ये रिकॉर्ड है पूरे के पूरे जो है डिपार्टमेंट और उसकी जो रीज़न है वो इस बेसिस पे आपको यहाँ कैटेगराइज किया हुआ मिल रहा है। तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन में यही पूछा जा रहा था कि आप एक पाइवोट टेबल बनाओ और उसका डिपार्टमेंट रीजन और उसके सैलरी के बेसिस पे होना चाहिए, जो कि हमारे इस पूरे टेबल में बिल्कुल ऐसे ही है, ईस्ट नॉर्थ वेस्ट और उसके जो डिपार्टमेंट है वो सब यहाँ पे आ रहा है। और हम यहाँ पे ग्रैंड टोटल भी देख पा रहे हैं कि एडमिन में जितने भी पर्सन है उसके टोटल सैलरी को कितना, टोटल सैलरी कितनी है, चाहे नॉर्थ का हो चाहे वेस्ट का हो या फिर साउथ का हो, तो सब यहाँ पे आपको मिल रहा है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पे provide a pivot with employee count on the following turnover slab. यहाँ पे हमें 20 इयर्स टू 25 और यहाँ पे 20 इयर्स से बिलो जो सर्विस करने वाले एम्प्लॉय हैं उनके हमें टर्नओवर स्लैब बनानी है, जैसे कि नीचे में यहाँ पे बना हुआ आ रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे 20 24 के बीच में जितने भी एम्प्लॉय है उसका नेम यहाँ पे काउंट हो रहे हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो 25 और 29 के बीच में 15 एम्प्लॉय हैं ऐसे जो काम कर रहे हैं। बिल्कुल हमें इसी तरह के फॉर्मेट बनाने हैं, तो उसको बनाने के लिए हम लोग इस पूरे टेबल को फिर से सिलेक्ट करते हैं एंड उसके बाद आपको फिर से पाइवोट टेबल पे जाना है। देखो यहाँ पे पाइवोट टेबल पे जाने के लिए शॉर्टकट भी है, alt alt N alt N V. जैसे ऑल्ट एन वी को प्रेस करते हो तो आपका पाइवोट का जो पॉपअप विंडो है वो इनेबल हुआ नजर आता है। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे अपना लोकेशन सेलेक्ट करनी पड़ती है जहाँ आपको पाइवोट बनानी है। तो मैं यहाँ पे एग्जिस्टिंग वर्कशीट नहीं लूँगा, मैं यहाँ पे न्यू वर्कशीट लूँगा। तो उसके लिए आपको न्यू वर्कशीट पे क्लिक करके ओके बटन पे क्लिक करना है। अब आप देख सकते हो कि नया शीट क्रिएट हो चुका है। इसमें आपको जैसे आप यहाँ पे देख रहे थे हमें बना हुआ मिल रहा है 2024 के बीच में 13 एम्प्लॉइज़ है, बाकी सभी जो ईयर वाइज एम्प्लॉयज़ काउंट हो रहे हैं वो यहाँ पे आ रहे हैं। तो बिल्कुल हमें पाइवोट ऐसे ही बनाने हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले ईयर को सिलेक्ट करके आपको रो में रखना है एंड उसके बाद अब आपको यहाँ पे जो उसके सैलरी है या फिर नेम है, सॉरी, एंड उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम सेलेक्ट करते हुए वैल्यू के अंदर रखने हैं। अब देखो यहाँ वैल्यू में रखते ही आपका जो नेम है वो सभी काउंट होने लगेगा, जैसा हमें चाहिए था वैसा हमें यहाँ बना हुआ मिल जाएगा। आप देख सकते हो, मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। आप देख सकते हो कि 2024 के बीच में जितने भी एम्प्लॉय है वो काउंट हो रहे हैं और बाकी सभी इस तरह से एज ग्रुप के सभी काउंट हो रहे हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन असाइनमेंट का और है, आपको मैं बताने वाला हूँ। जैसे कि यहाँ पे हमें पूछा जाता है sort the data highest salary to lowest with each region. जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास कई सारे अलग-अलग रीजन वाइज अलग-अलग एम्प्लॉय हैं और उनके सैलरी दी गई है। हमें यहाँ पे करना ये है कि जितने भी हमारे डिपार्टमेंट I mean जितने भी हमारे रीजन है और उनके बेसिस पे उसका जो सैलरी दी गई है ना उसको हमें सॉर्ट करना है हाईएस्ट टू लोएस्ट। तो उसके लिए हम लोग पूरे टेबल को सिलेक्ट करेंगे। देखो अभी फ़िलहाल किसी भी तरह का कोई भी कैटेगरी बना हुआ नहीं आ रहा है। मैं इसको एक नॉर्मल फॉर्मेट दे देता हूँ टेबल को ताकि आपको समझने में कोई प्रॉब्लम ना आए। मैं इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ होम टैब के अंदर जो क्लियर है इसमें जाकर मैं यहाँ पे क्लियर फॉर्मेट पे क्लिक कर देता हूँ। इससे ये होगा कि हमारा जो डेटा है वो as it is normal format में आ जाएगा और उसके बाद मैं इसको थोड़ा टेबल फॉर्मेट में दे देता हूँ ताकि समझने में कोई प्रॉब्लम ना आए। मैं यहाँ पे देखो हाई डेट है ना, इसको सिलेक्ट करके मैं डेट में कन्वर्ट कर देता हूँ because कि ये नंबर में कन्वर्ट हो चुका है तो मैं उसके लिए ये नंबर फॉर्मेट में जो डेट है ना शॉर्ट डेट, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ तो ये डेट फॉर्मेट में आ गया। एंड अब हम यहाँ पे आपको ये बता रहे थे कि अगर आप इसे सॉर्ट करना चाहते हो किसके वाइज, किस तरह से रीजन वाइज सॉर्ट करना चाहते हो, जैसे कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इस पूरे टेबल का सिलेक्शन ले लेते हैं। आप यहाँ से पूरा कंट्रोल शिफ्ट लेफ्ट से, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो से आप पूरा सिलेक्ट कर सकते हो। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है सॉर्ट एंड फिल्टर एंड उसके बाद कस्टम सॉर्ट पे आप क्लिक करोगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जो सॉर्टिंग करनी है ना वो रीजन वाइज सॉर्टिंग करनी है। तो उसके लिए आपको सॉर्ट में फील्ड नेम लेना है रीजन, यहाँ पे रीजन लिया आपने एंड उसके बाद आपने यहाँ पे जेड टू ए पे क्लिक करके आप ओके कर सकते हैं। बट अभी फ़िलहाल हमें region wise Z to A नहीं करना, बल्कि हमें यहाँ पे रीजन के साथ में उसका सैलरी सॉर्टिंग करनी है। तो मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल तो रीजन को ए टू जेड करता हूँ एंड then add level पे क्लिक करता हूँ एंड उसके बाद हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं सैलरी, और सैलरी को हम लोग हाईएस्ट टू लोएस्ट करना है तो यहाँ पे लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट ले लेता हूँ एंड उसके बाद मैं ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो फाइनली आप देख सकते हो ईस्ट वेस्ट ईस्ट के जितने भी हमारे एम्प्लॉयज़ हैं वो सभी के जो सैलरी हैं वो हाईएस्ट टू लोएस्ट में आ चुका है। इसी तरह से नॉर्थ के जितने भी एम्प्लॉय हैं वो भी हाईएस्ट टू लोएस्ट में आ चुका है। तो इस तरह से हमें यह फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। जब भी आपको शॉर्ट करना पड़े मल्टीपल फील्ड में तो आपको यहाँ पे शॉर्ट में जो कस्टम वाला ऑप्शन है ना, आप इसका यूज़ करके आप मल्टीपल कॉलम को एक साथ सॉर्ट कर सकते हो। एंड नेक्स्ट यहाँ पे असाइनमेंट आपको बताने वाला हूँ। जैसे यहाँ पे हमें बोला जा रहा है remove duplicate in database going the employee first name. जैसे आप देख सकते हैं कि इस पूरे टेबल में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ नेम है, राइट। इनमें से बहुत सारे एम्प्लॉय का नेम सेम भी होगा। तो हमें यहाँ पे यही कहा जाता है कि इस पूरे टेबल में जितने भी एम्प्लॉय नेम सेम है ना, फर्स्ट नेम सेम है, उनको आप हटा दो, उनको रिमूव कर दो। तो हमें एक एक करके इसको ढूंढने में टाइम लगेगा या फिर हमें सॉर्ट करने में और उसको हटाने में टाइम लगेगा। तो एक ही साथ हटाने के लिए एक फंक्शन, एक ऑप्शन है excel के अंदर रिमूव डुप्लीकेट का, उसकी मदद से हम ये काम कर सकते हैं। तो पहले इस टेबल को सिलेक्ट करना होगा अगर रिमूव डुप्लीकेट करनी है तो। उसके बाद आपको यहाँ पे डेटा टैब पे जाना है और यहाँ एक ऑप्शन आपको मिलता है रिमूव डुप्लीकेट, इस पे आपको जाना है, ओके करना है और यहाँ आपको सब सेलेक्ट किया हुआ फील्ड मिल जाता है। देखो यहाँ पे एम्प्लॉय कोड, डिपार्टमेंट एंड ऑल बाकी सब चीज़ें मिलती हैं। आप इन्हें अनटिक कर लेते हो, अनटिक यानी कि आप अनचेक करोगे। उसके लिए आपको यहाँ पे अनसेलेक्टेड ऑल का ऑप्शन आता है, इसको क्लिक करेंगे। अनसेलेक्ट ऑप्शन को क्लिक करते ही आपका यहाँ देखेंगे जितने भी फील्ड है ना सब पे चेक लगा हुआ था वो अनचेक हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम है उसको आप क्लिक करते हो और उसके बाद ओके बटन पे क्लिक करते हो। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमसे बोला जा रहा है कि नो डुप्लीकेट वैल्यू फाउंड, यानी कि इसमें कितने भी जितने भी नेम है कोई भी डुप्लीकेट नहीं है, इसीलिए यहाँ पे हमें ये मैसेज आया। कल को अगर इसमें डुप्लीकेट वैल्यू होता, सपोज that कि यहाँ पे देख सकते हो मैं इन सभी नेम को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे कर्सर रखता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ। अब आप देख सकते हो ये नेम और ये नेम डुप्लीकेट है। अब हम इस पूरे टेबल का सिलेक्शन ले लेते हैं और उसके बाद अब आपको यहाँ पे जाना है अगेन डेटा टैब पे और उसके बाद रिमूव डुप्लीकेट पे क्लिक करते हो और उसके बाद अगेन अनटिक कर लेते हो सभी फील्ड को और यहाँ फर्स्ट नेम को सिलेक्ट करके ओके बटन पे क्लिक करते हो। तो फाइनली आप देख सकते हो ये आपसे बोला जा रहा है कि पाँच डुप्लीकेट वैल्यू था जिसको हमने रिमूव कर दिया और 90 यूनिक वैल्यू है जो कि अभी बचा हुआ है। तो मैं कहता हूँ ओके। तो इस तरह से आपने देखा कि किसी भी पर्टिकुलर डेटाबेस के अंदर अगर डुप्लीकेट वैल्यू को हटाना है तो बिल्कुल आप एक फंक्शन, एक ऑप्शन की मदद से कर सकते हैं जो कि excel में ऑलरेडी यहाँ पे है, रिमूव डुप्लीकेट डेटा टैब के अंदर आपको मिल जाता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए और लोगों तक शेयर करिए और नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।